जय हिंद, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है Divyansh Birthare यूट्यूब चैनल पर। आ, मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, घर पर होंगे, सुरक्षित होंगे और लगा मन लगाकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। बहुत टाइम हो गया है, बहुत टाइम से आपसे मिला नहीं हूँ, बहुत टाइम से आपसे बात नहीं करी है, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम, बहुत सारी चीज़ें थी लाइफ में अभी, ठीक है। और आप अभी देख रहे होंगे कि दिव्यांश सर भी आपके कंटिन्यू नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि अभी जो सिस्टम है वो पूरा डिस्टर्ब डिस्टर्ब हो चुका है। फ्लड आ रही है हमारे शहर में, ठीक है, तो लाइट नहीं है, बहुत सारी चीज़ें नहीं है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें के मद्देनज़र आप इसकी बिल्कुल भी चिंता मत करिए, हम आपके अंत तक आपके साथ रहेंगे, जितना हो सकेगा हर एक पॉइंट पे आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे। आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि there are so many message, बहुत सारे लोगों के मैसेज थे कि एग्ज़ाम कब होगा कब नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम का अभी कोई पता नहीं है, एसएससी ने कोई नोटिफिकेशन नहीं दिया है कि स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम वो कब लेने वाले हैं, ठीक है। बट uh, मैं ऐसा एक्सपेक्ट करता हूँ कि अक्टूबर या अक्टूबर के लास्ट में या नवंबर के फर्स्ट वीक में एसएससी प्लान करेगी स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम का, या फिर जो 2019 का एग्ज़ाम हुआ था उसी टाइम एसएससी का 2020 का भी एग्ज़ाम हो सकता है। ये मेरा अजम्पशन है, ये कोई आपका प्रूफ नहीं है, आप ऐसा बोल सकते हो कि बिल्कुल ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। बट एक बड़ा ही बड़ा सवाल लोगों के जहन में है कि अगर पेपर लेट होता है या पेपर अभी पता नहीं है कब होगा तो करंट अफेयर्स का क्या करें। ये क्वेश्चन बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं और लगातार पूछ रहे हैं कि करंट अफेयर्स को कैसे पढ़ें, क्योंकि आपको पता है इसको छोड़ भी नहीं सकते, क्योंकि बिकॉज बल्क ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जाम में आते हैं आपके इस टॉपिक से, तो इस टॉपिक को कैसे तैयार करें। तो बहुत सिंपल सी स्ट्रेटेजी है करंट अफेयर्स को तैयार करने की, आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। किस टाइप से आपको करंट अफेयर्स को तैयार करना है, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इन सब के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। हम ट्रेंड्स एनालिसिस भी करने वाले हैं, ये कौन से टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, कौन से टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को पूरा देखिएगा, अगर नहीं देखना तो अभी छोड़ के चले जाइएगा, आ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट अगर स्टार्ट कर दिया है तो पूरा देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाला है आपको। आपको एक स्ट्रेटेजी पता पड़ेगी, आपको एक डायरेक्शन मिलेगा, ये करंट अफेयर्स को आप किस टाइप से अच्छे से तैयार कर सकते हो, पेपर में अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो देखो, मैंने आपको बताया कई सारे लोगों के जहन में एक क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स कैसे तैयार करें, यार पेपर तो डिले होता जा रहा है, ठीक है, कौन सा करंट अफेयर्स तैयार करें, छः महीने का पढ़ें, एक साल का पढ़ें, कौन से ईयर का पढ़ें, कब से कब तक का पढ़ें। तो ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों के जहन में है। अब मैं आपको ये चीज़ बताने वाला हूँ सर, टाइमलाइन को लेकर बड़ा कंफ्यूजन होता है लोगों को कि करंट अफेयर्स कब से कब तक का तैयार करें। तो पहली चीज़ मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ कि जो लोग डेली करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो एसएससी के लिए, वो थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं इसको, क्योंकि वो आपको ज़्यादा बेनिफिटेड नहीं होगा daily current affairs for SSC examination के लिए, ध्यान रखना। यूपीएससी वाले हैं उनकी बात नहीं करूंगा, उनको पढ़ना पड़ता है, बस एसएससी वालों के लिए डेली वाला सिस्टम जो है वो बल्क ऑफ करंट अफेयर्स होती है, उल्टी पुल्टी आप फालतू की पढ़ोगे, आप उसको याद भी नहीं कर सकते, और उसमें से क्वेश्चन का जो वो होता है ना, क्या बोलते हैं, प्रोबेबिलिटी होती है, वो बहुत कम होती है। और फिर उसका टाइमिंग का भी सिस्टम होता है, आपने आज पढ़ा, आपका एग्जाम छः सात आठ महीने बाद हो रहा है, तो उसका कोई मतलब नहीं उस करंट अफेयर्स का। तो अब क्या करना चाहिए फिर, करंट अफेयर्स हमको डेली नहीं पढ़ना है तो सर बहुत ही सिंपल एक स्ट्रेटेजी है। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक करंट अफेयर्स में जो एसएससी लगातार पूछ रही है वो है अवार्ड्स। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, अगर आप पेपर को उठा के देखोगे पुराने पेपर को, तो एक क्वेश्चन आपको अवार्ड से मिलने ही वाला है, ठीक है। तो करंट अफेयर्स के एक दो क्वेश्चन करंट अफेयर्स के जैसे सात क्वेश्चन आ रहे हैं, आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो दो क्वेश्चन अवार्ड से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो अवार्ड्स, अब आपको ये चीज़ पता है ना यार, अवार्ड एक ही मिलता है, याद रखना। जैसे 2020 में मिल गया, फिर 2021 में मिलेगा, फिर 2022 में मिलेगा। ऐसा नहीं है कि 2020 में ही तीन चार बार अवार्ड मिल गया, नहीं। और अब क्या होता है ना, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि अवार्ड्स भी बहुत सिलेक्टेड होते हैं। जैसे आपको सिर्फ दस पंद्रह ही अवार्ड पढ़ने हैं, ज़्यादा अवार्ड्स आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। अगर मैं अवार्ड्स की बात करूं तो यार जैसे आपको पता है नोबेल प्राइज़ हो गया, पद्म अवार्ड्स हो गए आपके, ठीक है, बीसीसीआई, आईसीसी के जो स्पोर्ट्स अवार्ड होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ऑस्कर अवार्ड होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके, इंडियन फिल्म की जो नेशनल अवार्ड होते हैं वो इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे मिला के कुछ दस पंद्रह अवार्ड होते हैं। अब यार आप जब इनको पढ़ते हो तो आपको पता है आपने 2020 के पूरे अवार्ड पढ़ लिए, मान लीजिए यू आपने 2020 के पूरे अवार्ड पढ़ लिए। अब आपका एग्जाम कभी भी हो आपको डजेंट मैटर। अगर आपका एग्जाम लेट होता है तो जब भी आप नोट्स बनाइए, खैर जो भी आपके पास नोट्स हैं जहाँ पर आपने इस अवार्ड्स को पढ़ा है, वहाँ पर आपको सिर्फ एक बार गूगल करना है और वहीं पर आपको अपडेट करना है कि 2021 में अवार्ड किसको मिला है, अगर मिल गया है तो, या आपका एग्जाम अगर डिले ज़्यादा हो गया है तो। अगर आपने 2020 के पूरे अवार्ड पढ़ लिए हैं कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर आपका लेट एग्जाम हो रहा है, डिले एग्जाम हो रहा है, तो आप वही अवार्ड्स हैं सर, अवार्ड थोड़ी बदलेंगे। पद्म अवार्ड्स हर बार मिलते हैं। अब लोग बात क्या करते हैं, हर बार पढ़ेंगे। आपके पास आपके नोट्स हैं, आपने 2020 के पूरे अवार्ड्स पढ़े हैं, फॉर एग्जांपल आपने 15 अवार्ड्स पढ़ लिए हैं पूरे के पूरे, आपके नोट्स में लिखे हुए हैं। जब आपका एग्जाम अगर डिले हो जाता है, 2021 में भी अवार्ड्स मिल जाते हैं, तो वही अवार्ड 2021 में रहेंगे, वो बदलेंगे नहीं। तो सिर्फ आपको इतना सा करना है, गूगल करना है, गूगल करके आपको 2021 में जो भी अवार्ड मिले हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए 2020 में नोबल मिले हैं, आपका एग्जाम डिले हो गया तो बस उस टाइम आपको कुछ नहीं करना, 2021 के नोबल किसको मिले हैं वहीं पर आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा सर, आपके करंट अफेयर्स का जो होरिजन होगा वो तैयार रहेगा, हमेशा तैयार रहेगा। तो ये चीज़ आपको करनी है, बहुत सिंपल सी स्ट्रेटेजी है। अवार्ड्स पढ़ के रखिए आप, ठीक है। अगर एग्जाम डिले होता है तो बस आपको अपडेट करना है। 2020 के अगर आप पढ़ते हैं तो आपको थोड़ा सा अपडेट करना है, बस 2021 में अवार्ड किसको मिल चुका है। आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना है कि यार हम कुछ पुराना पढ़ेंगे नया पढ़ेंगे, कुछ भी नहीं पढ़ना, ठीक है।
उसके बाद हम बात कर लेते हैं सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की, वो है अपॉइंटमेंट और डेथ की। तो आपको पता है यार एसएससी क्या है, one of the most important topic है, एसएससी का फेवरेट टॉपिक है अपॉइंटमेंट का। डेथ से इतने क्वेश्चन नहीं पूछती, बहुत ही फेमस इंसान कोई मरा होगा तो क्वेश्चन आते हैं, जो क्वेश्चन आते हैं वो हैं अपॉइंटमेंट से। तो आपको पता है यार अपॉइंटमेंट भी ऐसे नहीं होते कि रोज ही, अब क्या होता है ना, लोग बाग क्यों फंस जाते हैं, क्योंकि वो सौ डेढ़ दो सौ तीन सौ अपॉइंटमेंट याद कर लेते हैं। एसएससी को इनसे कोई मतलब नहीं है, मुश्किल से एसएससी 40 से 50 अपॉइंटमेंट आपको याद करने हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे फाइनेंस सेक्रेटरी हो गया आपका, आपका एनआईए का चीफ हो गया, आपके रॉ के चीफ हो गए, आईबी के चीफ हो गए आपके, ठीक है। और अगर हम बात करें तो आपका जो इलेक्शन कमीशन है वो है, फाइनेंस कमीशन है आपके, तो इनके जो चेयरमैन है उनसे कुछ एसएससी क्वेश्चन पूछते हैं। और आपको पता होगा यार ऐसा तो नहीं है दो तीन महीने के लिए बनते हो, ये बनते हैं काफ़ी लॉन्ग टाइम के लिए। तो बस आपको जो अपॉइंटमेंट है चालीस पचास अपॉइंटमेंट आप लिखिए अपने कॉपी में, इनको आप लिख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है। जब भी आप एक बार आपको अगर आपका पेपर डिले होता है तो आपको कुछ नहीं करना है, वही चालीस पचास अपॉइंट अपॉइंटमेंट की कॉपी उठानी है, उनको रिवाइज करना है और एक बार गूगल करके देखना है कि यार वो फलाना इंसान कहीं चेंज तो नहीं हो गया। जैसे इलेक्शन कमीशन है, आपने इलेक्शन कमीशन तैयार करा, आप पढ़ रहे हो, आप उसको एक बार थोड़े टाइम के अगर टाइम हो जाता है तो, अभी नहीं करना है, अभी तो आपने लेटेस्ट पढ़ा ही है, अगर थोड़ा टाइम हो जाता है तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक गूगल करना है, गूगल करके आपको देखना है कि चेंज तो नहीं हुआ, हो गया तो बस वहीं पर क्या करना है आपको अपडेट करना है। इससे आपका अपॉइंटमेंट वाला टॉपिक भी हमेशा तैयार रहेगा, अवार्ड्स वाला टॉपिक भी हमेशा तैयार रहेगा। उसके बाद हम बात करते हैं समिट्स की। तो सेम कॉन्सेप्ट समिट का होता है, आपको पता है समिट एक बार होती है, ऐसा तो नहीं है दस दस समिटें हो रही हैं। 2020 जैसे फॉर एग्जांपल आपने ब्रिक्स की समिट लिखी 2020 में, आपने लिखा यार ब्रिक्स की समिट 2020 में हुई है रसिया में, ठीक है। अब आप पढ़ रहे हो, आपको टाइम हो गया, आपका पेपर में अभी टाइम है, तो बस आप थोड़ा सा गूगल करिए और देख लीजिए 2021 की समिट कहाँ पर हुई है ब्रिक्स की, बस वहीं पर आप अपडेट कर लीजिए कि ब्रिक्स की 2021 की समिट कहाँ पर हुई है, आपकी इंडिया में हुई है, नेक्स्ट समिट कहाँ पर होने वाली है, इस टाइप से आप अपडेट कर लीजिए अगर टाइम होता है तो। आपको ऐसी पूरी समिट्स एक टाइप से लिख लेनी है, जब भी समिट्स होंगी वहाँ पर आपके समिट्स पूरी तैयार हो जाएंगी। आपको पता है एसएससी कई सारे क्वेश्चन समिट से पूछ रहा है। फोर्थ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो है इंडेक्स का। अब इंडेक्स आपको पता है, इंडेक्स भी हर साल आते हैं। जैसे मान लीजिए आपका एचडीआई में इंडिया की रैंक 131 है इस बार, तो आप जब भी एचडीआई को पढ़ें, अगर आपका लेट हो जाता है तो बस आपको थोड़ा सा गूगल करके अपडेट करना है कि एचडीआई में 2021 में इंडिया की रैंक कितनी हो गई है, वहीं पर आप साइड से लिख लीजिए कि यार ये 2021 की रैंक है, 2020 की रैंक है। अगर वो पीछे का भी पूछता है, कई बार पूछा गया है 2000, जैसे 2020 में एचडीआई आया है तो वो 2019 भी पूछ लेता है कभी कभार, तो एक क्वेश्चन भी आपके कंप्लीट हो जाएंगे, 2020 का भी आपके पास पता है, 2019 का भी आपके पास पता रहेगा। तो इस टाइप से आपका जो करंट की जो बुक है वो हमेशा के लिए आपकी तैयार है। याद रखना इस चीज़ को कि आपको नई चीज़ें नहीं पढ़नी है कभी भी, क्योंकि करंट अफेयर्स के टॉपिक तो सेम ही है, अवार्ड्स पद्म अवार्ड्स तो पद्म अवार्ड्स ही रहेंगे, बस आपको अपडेट करना है कि हर बार कौन सा हो गया है, ठीक है। अपनी कॉपी में इतना स्पेस रखिएगा कि जिससे आप चीज़ों को अपडेट कर सको हर बार, ठीक है। तो ये चीज़ आपको स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ेगी, खासकर अभी अपनानी पड़ेगी, क्योंकि अभी फ्लक्चुएशंस बहुत हैं, एग्जाम कब होगा पता नहीं है, कभी भी हो सकता है। हम ये भी नहीं कर सकते कि हम अपनी तैयारी को छोड़ दें, अभी डेट आ जाए और हम ऐसे ही बैठे रह जाएँ, हम ये भी नहीं कर सकते, हमको लगातार पढ़ना पड़ेगा। एग्जाम कभी भी हो सकता है, हमको हर टाइम के लिए क्या करना है, तैयार रहना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा बहुत करनी है, क्लियर है ये चीज़। उसके बाद आते हैं हम स्पोर्ट्स करंट अफेयर्स की तरफ। तो आपको पता ही है स्पोर्ट्स में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मैं आपको बता दूंगा कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक स्पोर्ट्स की करंट अफेयर्स से आते हैं। ये भी आपके साल में एक बार होते हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक स्पोर्ट्स की करंट अफेयर्स से आप पढ़ सकते हो। उसके बाद हम बात करते हैं इको। इको में मेनली बजट से थोड़े बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बजट एक बार ही आता है, पूरा बजट आपको नहीं पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वही सिर्फ बजट से आपको पढ़नी है। या अगर आप इसको छोड़ना चाहते हो तो बिल्कुल छोड़ दो, कि कॉस्ट बेनिफिट बहुत कम है। एक तो इतना बड़ा बजट है, उसमें से क्या पूछ लें वो पता नहीं है। इतने बड़े बजट को आप पढ़ के जाओ, पेपर में क्वेश्चन आया नहीं या एक क्वेश्चन आया इतने सारे बजट को पढ़ के, तो इसका कोई मतलब नहीं है, कॉस्ट बेनिफिट जीरो है, तो इसको आप छोड़ भी सकते हो, ठीक है, स्किप भी कर सकते हो। लास्ट पे आता है नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट। हाँ, ये थोड़ा सा दिक्कत है कि ये हर बार नया होता है, ठीक है, इसको आप नहीं लिख सकते, नई नई चीज़ें होती हैं, कौन सा पार्क कहाँ पर बना, या कोई मोदी जी ने कोई बड़ी सी चीज़ कर दी, या कोई इंटरनेशनल में कोई मर गया, या कोई बड़ी घटना हो गई है इंटरनेशनल में। तो ऐसी करंट अफेयर्स के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको लास्ट सिक्स मंथ्स में जो चीज़ें हुई हैं सिर्फ वही पढ़नी है। इनके लिए ये चीज़ करनी है, आपको लास्ट सिक्स मंथ में देखना है कि सिक्स मंथ में लास्ट में ऐसी कौन सी चीज़ हुई है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कोई बड़ा ब्रिज बन गया, जैसे अभी हमने रोहतांग ब्रिज बनाया है या अटल टनल उसका नाम रखा है, तो ऐसी कोई बड़ी चीज़ हो गई है, या कोई हमने बड़ी पाइपलाइन डाल दी है, या हमने कोई से एग्रीमेंट कर लिया है, तो ऐसी चीज़ें यहाँ से क्वेश्चन आता है। और यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो बहुत ही रिसेंट से क्वेश्चन बनता है। रिसेंट में मैं बात कर लूँ तो बहुत ही दो तीन महीने। तो नेशनल और इंटरनेशनल करंट हमेशा आप करंट की पढ़ के जाइए, जिसमें आपके लास्ट के दो तीन चार महीने की पहले की होगी। उसके बाद आते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जहाँ से एक क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेगा ही, डेट इज स्कीम। आपको पता है जो लेटेस्ट स्कीम है, चाहे वो पुरानी स्कीम है, एसएससी एक क्वेश्चन देता ही है, तो इस टॉपिक को अच्छे से तैयार करके रखिए। नई स्कीम्स भी पढ़ लीजिए, पुरानी स्कीम भी पढ़ लीजिए, ठीक है, जो सदाबहार है, एक ना एक क्वेश्चन आपको इस स्कीम से मिल जाएगा, ठीक है। तो एक टॉपिक्स हैं जिनको अगर आप कर लेते हो तो जो तैयारी है करंट अफेयर्स की आपकी बहुत अच्छे से होने वाली है। हाँ, अगर आप ये सोचो कि एक बुक ले लेते हैं हम, वो बुक से हम रट्टा लगाते रहते हैं, तो हर बार आपको एक बुक खरीदनी पड़ेगी, हर बार आपको पढ़ना पड़ेगा। तो एक बार तैयारी करिए, टाइम है अभी, एक बार आप अपनी कोई भी बुक बनाइए या कोई भी आप अपने नोट्स बनाइए करंट अफेयर्स के, and this this notes will help you further in examination. आपको फिर कोई बुक नहीं खरीदनी है, वहीं पर अपडेट करते रहेंगे आप, तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है, तो आपका वहाँ पर क्या हो जाएगा, काम हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आप कितने कर लेते हो, so your current affairs paper topic जो है वो आपका बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। एग्जाम में अगर नौ दस क्वेश्चन आते हैं तो ईजिली आप छः सात क्वेश्चन एग्जाम में मार्क कर पाओगे, अगर आप ये सब चीज़ें कर सकते हो तो। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनको एक बार आप देख सकते हो। कोई भी बुक अगर आप परचेस करते हो तो यही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आपको सिर्फ पढ़ना है, फालतू के टॉपिक्स पर अपना टाइम बर्बाद मत करिएगा, क्योंकि अगर आपको लगता है कि और कुछ भी आ सकता है तो पुराने पेपर आप उठा के देख सकते हैं, एसएससी ने वहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछे हैं, तो ये चीज़ आपको थोड़ी बहुत ध्यान में रखनी है। ठीक है, तो करंट अफेयर्स की तैयारी आप आराम से कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। और कोई अगर आपको दिक्कत है तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो। ठीक है, जो स्ट्रेटेजी मैं अपना रहा हूँ अपने बैचेज में, वो यही स्ट्रेटेजी से मैं करंट अफेयर्स को पढ़ा रहा हूँ, तो आप भी इसी स्ट्रेटेजी से पढ़ सकते हो और करंट अफेयर्स में बहुत अच्छे स्कोर कर सकते हो। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you so much.